हर साल पांस दिसंबर को दुनिया भर की लोग विश्र मिर्दा दिवस मनाने के लिए एक साथ आते हैं एक ऐसा आउसर जो प्रित्वी पर जीवन को बनाये रखने में मिट्टी की महतपूर्ण भूमिका पर प्रकाश डालता है यह वार्षिक आयोजन मिट्टी, पौधो, जानमरो और मनुशियों के बीच जटिल सम्मंधों की याद दिलाता है इस अमुली संसाधन को संरक्षित और संरक्षित करने की आवश्रक्षित पर जोर देता है मिट्टी हमारे जीवन का भीन अंग है, वे हमें आवश्रक, पोशक, तत्व, प्रदान करते हैं खाद पदार्थों की विकास के लिया आधार है और विविद प्रजातियों का घर भी है मिट्टी के मानक को बनाये रखना और यश्रुनिश्रित करना की मिट्टी की गुनवता स्वास्थ हो हर किसी के जिम्यदारी है और दोगी करन और खराब भूमी प्रबंधन प्रनालियों ने कई स्थानों पर मिट्टी की गुनवता को खराब कर दिया है जिसे मिट्टी का उरवर्ता में गिरावट और कार्बनिक पदार्थों की हानी हो रही है। दोष्रमरदादिवस हर साल ये शुनिश्रित करने के लिए मनाये जाता है कि लोगों को मिट्टी की गुन्मता बनाये रखने के महत्व के बारे में जानकारी दिजाए। और ये हमा और वेश्विक म्रदा भागी दारी के धाचे के भी तरकी गई थी। खाद और कृषि संगठन ने वेश्विक जागुर्टता बढ़ाने वाले मंच के रूप में WSD की आपचारिक स्थापना की वकालत की। FAO सम्मेलन के सर्वसमती से जून दोहर 13 में विश्विक म्रदा दिवस का समर्थन किया गया और 68 सन्युक्त राष्ट महासभा में इसकी आपचारिकता का अनुरोद किया और दिसंबर 1213 में सन्युक्त राष्ट महासभा ने जवाब दिया और 5 दिसंबर 1214 को पहले आधिकारिक विश्विक म्रदा दिवस के रूप में घूषिद किया गया सन्युक्त राष्ट के अनुसार विश्विक म्रदा दिवस 2023 का विसाई है मिट्टी और पानी जीवन का एक्ष्रोत, हमारा 95 प्रतिशत से अधिक भोजन इन दो मूलभूत संसादनों से उत्पन होता है मिट्टी का पानी, पौधो द्वारा पोशुकतत्वों के और शोसन के लिए महत्पून है हमारे परिष्थितिक तंत्र को एक साथ बानता है यह सहजीवी सम्मंध हमारे क्रिशी प्रनालियों की नीव है इसमें आगे कहा गया है कि जलवायू परिवर्तन और मानव गतिवीधी के कारण हमारी मिट्टी खराब हो रही है जिसे हमारे जल संसादनों पर अत्यधिक तबाव पड़ रहा है कटाव प्राकृतिक संतूलन को बाधित करता है जिसे पानी की घुसपेट और सभी प्रकार के जीवन के लिए उपलवता कम हो जाती है